नमस्कार दोस्तों तो आज का सेशन हमारा जहां पिछली कक्षा हमने एंड किया था उसी का आगे हम यहाँ पे प्रोसीड करेंगे। तो हिंदी साहित्य का जो कि दृष्टि आईएएस का क्लास नोट्स है हमारा, और ये विकास देवी कीर्ति सर के द्वारा पढ़ाया गया वीडियोस के माध्यम से हम क्लास नोट्स हम देखेंगे। महाभोज देखेंगे, इसमें हमने महत्वपूर्ण गद्यांशों की व्याख्या पर पिछली क्लास में एंड अप किया था और उसी के आगे हम यहाँ पे कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं पहला गद्यांश हमारा क्या था और इसी पर हमने कल एंड किया था। देखिए पहला गद्यांश है कि उसकी लाश सड़क के किनारे पुलिस को पड़ी मिली, शायद इसीलिए लावारिस लाश का ख्याल आ गया, वरना तो माँ भी है बाप भी, भले ही गरीब भले ही हो पर है तो विश्वास नहीं होता था कि वह मरा हुआ पड़ा है। लगता था जैसे चलते चलते थक गया हो और आराम करने के लिए लेट गया हो। मरे आदमी और सोए आदमी में अंतर ही कितना होता है भला, बस एक सांस की डोरी का, वह टूटी और आदमी गया। देखते ही देखते सारा गांव जमा हो गया। तो ये आप साफ साफ जो है यहाँ पे अनुमान लगा रहे होंगे कि महाभोज से ये लिया गया है, ठीक है। तो संदर्भ के बारे में हम क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश नवलेखन दौर की सुप्रसिद्ध लेखिका मन्नू भंडारी द्वारा सन उन्नीस सौ उन्यासी में रचित महत्वपूर्ण राजनीतिक उपन्यास महाभोज से लिया गया है। यह उपन्यास अपने छोटे से कलेवर में ही राजनीति की तमाम विकृतियों को उजागर करने में सफल रहा है। वहीं प्रसंग की बात करें तो प्रस्तुत पंक्तियां उपन्यास की आरंभिक पंक्तियां हैं, जहां पता चलता है कि बिसु नामक एक दलित युवा की लाश पड़ी है। व्याख्या करेंगे तो लेखिका विशेषर के लावारिस लाश के बहाने उजागर करती है कि सत्ता के विरुद्ध आवाज उठाने वाली आम जनता का अंतिम परिणाम क्या होता है। एक भरा पूरा परिवार होने के बावजूद उसकी लाश लावारिस पड़ी है। वह आदमियों सहित बस्ती में आग लगाने वालों के खिलाफ सबूत इकट्ठा कर रहा था, इसलिए मार दिया गया। अब लेखिका व्यंग करती है कि मरे हुए और सोए हुए आदमी में अंतर कितना होता है भला। कोई इंसान चलते फिरते कब राजनीतिक दुष्चक्रों का शिकार होकर सोए हुए इंसान में सोए हुए इंसान से मरे हुए इंसान में परिणत हो जाए, कहा नहीं जा सकता। ये व्यंग किया गया है, ठीक है। बिसु जैसे युवक की मौत पर केवल अचंभित हुआ जा सकता है, किसी की हिम्मत नहीं कि इसके खिलाफ खड़े हो, और जो खड़े भी होते हैं उन्हें मौत के घाट उतार दिया जाता है। बात करें कि बिसु की मौत की खबर सुनते ही गांव के लोग जमा हो गए। एक भीड़ जुट गई जिसकी आंख, कान, नाक, मुंह सभी बंद रहते हैं, ठीक है, यानी सभी लोग चुप्पी साधे रहते हैं। अब विशेष में क्या है इसमें, इन पंक्तियों में दिखाया गया है कि स्वतंत्र भारत में अन्याय के विरुद्ध जागरूक नागरिक को किस तरह कुचल दिया जाता है। वहीं सत्ता के क्रूरतम रूप को भी प्रतिबिंबित किया गया है। यह स्वतंत्रोत्तर भारतीय राजनीतिक सामाजिक व्यवस्था का एक ठोस सच है।
वहीं अगर बात करें कि भाषा का सरलतम रूप में प्रयोग हुआ है, प्रयोग होने के बाद भी जो है अर्थ की जो अत्यंत प्रभावशीलता में व्यंजक है, ठीक है, अर्थ जो है बदला नहीं है, अर्थ बल्कि और प्रभावशील रूप में उभर कर सामने आया है। यह रचनाकार के भाषिक सामर्थ्य को दर्शाता है। अर्थव्यंजक सूत्र वाक्य का प्रयोग किया गया है, जैसे मरे आदमी और सोए हुए आदमी में अंतर कितना होता है भला। तो ये अर्थसूचक जो है व्यंजक वाक्य है। दूसरा हमारा वाक्यांश हम पढ़ते हैं, लेकिन जैसे ही खबर शहर तक, शहर में पहुंची, वहां में, वहां से मंत्रियों, नेताओं और अखबार नबीसों की गाड़ियों का तांता लग गया। आग से उठने वाले धुएं के बादल तो एक ही दिन में छट गए, पर शहरी गाड़ियों से उठने वाले धूल के बादल कई दिनों तक मंडराते रहे। नेताओं ने गीली आंखों और रूधे हुए गले से शोक प्रकट किया और बड़े-बड़े आश्वासन दिए। अखबार नवीस आए तो दनादन उस राख के ढेर को ही फोटो खींचकर ले गए। दूसरे दिन अखबार में छाप कर घर घर पहुंचा भी दिया गया। इस घटना का सचित्र ब्यौरा किसी ने सवेरे खुमारी में अंगड़ाई लेते हुए तो किसी ने चाय की चुस्की के साथ पढ़ा, देखा। देखते ही चेहरे पर विषाद की गहरी छाया पुत गई। चाय का घूंट भी कड़वा हो गया शायद, और ढेर सारी सहानुभूति और दुख में लिपट कर निकला, ओह हॉरिबल, सिंपली इनह्यूमन। कब तक यह सब और चलता रहेगा? और पन्ना पलट गया। थोड़ी देर बाद गांव वालों की जिंदगियों की तरह अखबार भी रद्दी के ढेर में जा पड़ा। ठीक है, तो इसको हमने कई बार देख लिया है। अब संदर्भ देख लेते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियां जो हैं वो नवलेखन दौर के सबसे सशक्त राजनीतिक उपन्यास महाभोज से ली गई है। उसकी रचना उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी मन्नू भंडारी के द्वारा। यह उपन्यास राजनीतिक संवेदनहीनता को बहुत बारीकी से दर्शाता है। ठीक है, तो संदर्भ तो सेम ही रहेगा सब में, अगर महाभोज का जो है अगर है कुछ वाक्यांश को आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ठीक है, अब प्रसंग की बात अगर हम करें तो सरोहा गांव के हरिजन टोला में आदमियों सहित झोपड़ियों के जल कर राख होने की होने की खबर शहर पहुंचने के बाद स्थिति को दर्शाया गया है कि किस प्रकार इस आगजनी की लपटों पर विभिन्न राजनीतिक दल अपनी अपनी रोटियां सेंकते हैं। मनु भंडारी ने इसका मार्मिक वर्णन किया है। वहीं व्याख्या की बात करें तो प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से लेखिका ने चुनाव के समय राजनीतिक दंगों, राजनीतिक दलों द्वारा दंगा फसाद, आगजनी आदि करवाकर उस मौके को भूख उस मौके को भुनाने की संपूर्ण प्रक्रिया का बेहद सटीक वर्णन किया है। विभिन्न दलों के नेताओं के पीछे पीछे मीडिया भी उस ओर लपकती है तथा इसे अपने अपने फायदे के अनुसार इस्तेमाल करती है।
नेताओं द्वारा जो फूल माला चढ़ाई जाती है, जो दिखावटी आँसू बहाए जाते हैं, जो आश्वासन दिए जाते हैं, उन्हें मीडिया सचित्र ब्यौरे के साथ घर घर तक पहुंचाती है। लेखिका बुद्धिजीवी समाज पर व्यंग्य करती है, करती हुई कहती है कि करती हुई कहती है कि चाय की चुस्की के साथ अखबार पढ़ते हुए दुख और सहानुभूति से कुछ घिसे पिटे शब्द निकलते हैं और फिर पन्ना पलट जाता है। उधर घटनास्थल पर नेताओं का तांता खत्म होता है और इधर गाँव वाले की जिंदगी जिंदगियों की तरह अखबार भी जो है वो रद्दी में चला जाता है। अब विशेष की इसमें बात करें कि इसमें विशेष क्या है, तो इन पंक्तियों में अवसरवादी राजनीति का चित्रण खींचा गया है, जो सन जन सामान्य की मौत को भी राजनीतिक रंग देने से नहीं चूकता। वहीं राजनेताओं के दोहरे चरित्र को ये पंक्तियाँ अनावृत करती हैं। साथ ही साथ में अखबारों में जन विमुख एवं सत्ता के प्रति चटुकारी चरित्र को भी दिखाया गया है, जो ऐसी घटनाओं पर प्रश्न चिन्ह लगाने की बजाय नेताओं के झूठे आश्वासन को वरीयता देते हैं। वहीं इसके साथ साथ में तथाकथित बुद्धिजीवी वर्ग की संवेदनहीनता पर व्यंग्य किया गया है, जो इस तरह की खबरों को केवल खबर की तरह पढ़कर पन्ना पलट देते हैं। ओह हॉरिबल, सिंपली इनह्यूमन जैसे अंग्रेजी शब्दों से व्यंग अत्यधिक तीक्ष्ण हो जाता है। वहीं आग से उठने वाले धुएँ के बादल तो एक ही दिन में छट जाए, पर शहरी गाड़ियों से उठने वाले धुएँ के बादल कई दिनों तक मंडराते रहे, जैसे व्यंजनापूर्ण कथन लेखिका की रचनात्मक क्षमता को दर्शाते हैं। बिल्कुल सरल और सहज भाषा में तीव्र संवेदनात्मक एवं अर्थव्यंजनकता अर्थव्यंजकता अनुस्यूत कर देने का सामर्थ्य दर्शनीय है। तो ये हमारा हो गया दूसरा, ठीक है। हम अपना देखेंगे तीसरा पैराग्राफ, ठीक है। तीसरा पैराग्राफ हमारा क्या है कि जिस देश में देवतुल्य राजनेताओं की परंपरा रही हो, वहाँ राजनीति का ऐसा पतन कभी-कभी मन में एकदम वैराग्य आ जाता है। पर राजनीति में जहाँ तक अपने को धंसा लिया, वहाँ से निकाल भी तो नहीं सकते। निकलने का सीधा अर्थ है हार मान लेना, और जीवन में एक यही तो बात है जिसे वो कभी नहीं मान सकते। पिछले चुनाव में हारकर भी मन से वे उस हार को एक दिन के लिए भी स्वीकार नहीं कर सके। उस हार को जीत में बदलना ही है, जो भी हो जैसे भी हो, कृत संकल्प है उनके लिए। तो सेम रखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियाँ नवलेखन के दौर की प्रखर हस्ताक्षर मन्नू भंडारी द्वारा उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में रचित उपन्यास महाभोज से ली गई हैं। प्रसंग की अगर बात करें तो प्रसंग में हम क्या लिखेंगे कि इन पंक्तियों में विपक्षी दल के नेता सुकुल बाबू, ठीक है, पहले दास साहब थे, उनके विपक्षी दल के नेता कौन थे? सुकुल बाबू। तो सुकुल बाबू की मानसिक स्थिति को अभिव्यक्त किया गया है। वे सरोहा निर्वाचन क्षेत्र से खड़े होकर इस चुनाव को किसी भी कीमत पर जीतना चाहते हैं।
चाहे उसके लिए कूटनीति या छलनीति ही क्यों ना अपनानी पड़े, वह अब अवसर को खोना नहीं चाहते। व्याख्या की बात करें तो इन पंक्तियों के माध्यम से लेखिका ने विपक्षी दल के नेता सुकुल बाबू की मना स्थिति को उजागर किया है। उनके अनुसार सुकुल बाबू वर्तमान राजनीतिक स्थिति से संतुष्ट नहीं है। सुकुल बाबू के हाथ में अभी सत्ता नहीं है, इसलिए उन्हें राजनीतिक पतन राजनीतिक पतन अधिक स्पष्टता के साथ दिखाई पड़ता है। वे दो देवतुल्य राजनेताओं का स्मरण करते हैं। लेखिका ने राजनीति को एक ऐसा दलदल माना है जिसमें फंसने के बाद चाहकर भी निकलना असंभव है। सुकुल बाबू किसी भी कीमत पर पिछली हार को, पिछली हार का बदला लेना चाहते हैं और इस, इसके लिए उन्हें जिस हद तक जाना पड़े वे जाने को तैयार है। वर्तमान में चुनाव जीतने के लिए राजनीतिक पार्टियाँ किसी भी हद तक चली जाती हैं, जिसका बिंब लेखिका ने बखूबी उकेरा है। अब बात करते हैं विशेष की, इसमें विशेष क्या है? तो राजनीति को एक दलदल की भांति माना गया है जिसमें पढ़कर व्यक्ति वही रहने की, वही रहने के लिए विवश हो जाता है। चुनाव जीतने के लिए राजनीतिक पार्टियाँ किस प्रकार छलनीति व कूटनीति का प्रयोग करती हैं, इसका संकेत किया गया है। भाषा सहज एवं प्रभावशाली है, इसकी बात अगर करें। वहीं गाँव की भीड़, वहीं गाँव की भीड़ बड़ी उलसकर देख रही है यह सब दृश्य। दास साहब, अगला हमारा है, ठीक है, अगला हमारा पैराग्राफ है कि गाँव की भीड़ बड़ी हुलस कर देख रही थी, देख रही है यह सब दृश्य। दास साहब के इस बड़प्पन के आगे सभी नतमस्तक हो आए हैं। बड़े बूढ़ों को तो सबरी और निषाद की कथाएँ याद हो गई हैं। किसी किसी को ईर्ष्या भी हो रही है और हीरा से, क्योंकि बेटे के जाने कितने, बेटों के जाने कितने मरते हैं, पर ऐसा मान किसी को नहीं मिला। तो हम यहाँ पे देखेंगे संदर्भ एवं प्रसंग की एक ही में लिखा गया है। तो प्रस्तुत पंक्तियाँ जो है मन्नू भंडारी द्वारा विरचित हिंदी के महत्वपूर्ण राजनीतिक उपन्यास महाभोज से उद्धृत है या फिर लिया गया है, ठीक है। ये बीसू की मौत के बाद दास साहब के सरोहा दौरे से जुड़ी है। दास साहब सरोहा घरेलू उद्योग योजना के उद्घाटन के लिए आते हैं तो सबसे पहले बिसू के घर जाते हैं और बिसू के पिता हीरा को अपनी गाड़ी में बिठा लेते हैं। इससे एक ओर दास साहब का बड़प्पन झलकता है और दूसरी ओर लोगों को हीरा से ईर्ष्या होने लगती है। वही व्याख्या की बात करते हैं। देखिए, दास साहब की इस महानता को लक्षित कर गाँव के बुजुर्ग लोगों को राम शबरी के और निषाद की कथाएँ स्मृत हो रही थी। कई ग्रामीण ईर्ष्या से भी वशीभूत हो उठते। वे सोचते हैं कि बेटे तो न जाने कितनों के मरते हैं, पर ऐसा सम्मान भला किसको मिलता है।
अब विशेष की इसमें बात करें तो प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से मन्नू भंडारी ने दास साहब के प्रदर्शन वृत्ति के पीछे छिपे घाघपन और अवसरवादिता को व्यंजना के धरातल पर अनावृत किया है। मौत को भी राजनीतिक अवसर के रूप में तब्दील कर देने वाली भारतीय राजनीति की ये पंक्तियाँ करारा व्यंग है, यानी मौत को भी राजनीति का जो है मुद्दा बना लेते हैं भारत राजनीति। ग्रामीण लोगों की सहजता और भोलापन भी इस पंक्तियों में झलकता है, जिसका फायदा अक्सर उठाया जाता है। भाषा सरल, सहज और प्रभावशाली है। अगला हमारा गद्यांश है पांचवा। देखिए, इस बार तो देख लिया सबने कि जनता की एकता में बड़ा जोर है, तूफानी जोर। तूफान आता है तो बड़े बड़े तो बड़े बड़े पेड़ों की जड़ सहित उखाड़ फेंकता है। जनता एक होती है तो बड़े बड़े राज्य उलट देती है। टीका हुआ आदमी ही इस बात को सबसे ज़्यादा महसूस करता है। कुर्सी पर तो बैठना है तो जनता में फूट डालो, कुर्सी बचानी है तो जनता में फूट डालो। जनता की एकता कुर्सी के लिए सबसे बड़ा खतरा है। समझ रहे हैं ना आप लोग मेरी बात, आप लोग खुद। फिर संदर्भ की बात करें तो संदर्भ क्या होगा कि व्याख्यान पंक्तियां नवलेखन के दौर की प्रखर लेखिका मन्नू भंडारी द्वारा रचित महाभोज उपन्यास से ली गई है। यह उपन्यास राजनीतिक छल प्रपंचों की तह तह तक जाकर उसका उद्घाटन करता है। प्रसंग की बात करें तो दास साहब एक सभा में सरोहा में निर्वाचन क्षेत्र के मतदाताओं को संबोधित करते हुए संबोधित करते हुए विपक्षी दल के नेता सुकुल बाबू के पूर्व में दिए गए भाषण की धज्जियां उड़ाते हैं। प्रस्तुत पंक्तियां उसी भाषण से जो है ली गई हैं। अब आइए देखते हैं व्याख्या की बात अगर हम करें तो मुख्यमंत्री दास साहब जनता को संबोधित करते हुए कहते हैं कि उनकी ताकत के बारे में कि उनकी ताकत के बारे में बता रहे हैं, उन्हें उनकी ताकत के बारे में बता रहे हैं। वे सरोहा सरोहा में सुकुल बाबू को दिए गए भाषण की धज्जियां उड़ाकर जनता के समक्ष उनके भाषण का निराधार सिद्ध कर रहे हैं। विशेष इसमें क्या है कि दास साहब के मुंह से यह सारी बातें कहलवा कर लेखिका ने उनके दोहरे चरित्र को उद्घाटित किया है, क्योंकि वे खुद इन सभी प्रपंचों का सहारा लेते हैं। ये पंक्तियां राजनेताओं के छद्म और धूर्त चरित्र को अनावृत करती हैं, जो जनता की ताकत को उन्हें गुमराह कर अपने पक्ष में मोड़ लेना चाहती हैं। इन पंक्तियों में भारतीय राजनीति के चेहरे की सूक्ष्म पहचान देखते ही बनती है। शिल्प सामर्थ्य की दृष्टि से ये पंक्तियां अत्यंत प्रभावशाली हैं। भाषा सहज सरल किंतु धारदार और अर्थव्यंजक है। आज के राजनीतिक संदर्भ में ये पंक्तियां और प्रासंगिक हो उठी हैं। अब बात करते हैं अगला पैराग्राफ की, छठवां हमारा। तो देखिए, आदेश और उनका संशोधन दोनों का मतलब समझते हैं सक्सेना? ठीक है, इस बार यही करके आएंगे वे। हमेशा अगर मगर में फंसा उनका मन सामने आए अवसरों को इसी तरह ठुकराता आया है, पर उस सबसे क्या हुआ है? यही ना कि वे खुद ही सबकी ठोकरों में पड़े हैं आज। लेकिन इस बार वे वही करेंगे जो उनसे कहा है दास साहब ने, डीआईजी ने। शाम को अकेले में बैठकर दो पैग चढ़ाए सक्सेना ने और मन में उगाए सारे मलाल की ऐसी की तैसी कर दी। बात को कहीं से कहीं घुमा दो, कैसे भी मोड़ दो, जो चाहे निष्कर्ष निकाल लो, बाएं हाथ के खेल हैं ये सब पुलिस वालों के लिए। मन को सब और निर्द्वंद्व बनाकर कल वे सरोहा के लिए चले थे, लेकिन हीरा का बयान लेकर लौटे तो भीतर जाने कैसा ममत्व जान जागने लगा। महेश का यह वाक्य बस समझ लीजिए सर, हम सब लोगों के जिंदा रहने का प्रश्न चिन्ह लगाकर वह मर गया। उसके अपने सामने जाने कितने प्रश्न चिन्ह लगाकर खड़ा हो गया। संदर्भ की बात करें तो प्रस्तुत गद्यांश प्रखर उपन्यासकार मन्नू भंडारी द्वारा विरचित उपन्यास महाभोज से लिया गया है और जिसकी रचना उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में की हुई गई थी। यह उपन्यास राजनीतिक विद्रुपताओं के साथ भ्रष्ट पुलिस व्यवस्था को भी दिखाता है। प्रसंग की बात करें तो जोरावर द्वारा विशेषर की हत्या कर दिए जाने पर गांव में, विशेषर यानी बीसू, गांव में तनाव परिव्याप्त हो जाता है। अब दास साहब के निर्देश पर सिन्हा सक्सेना को, सिन्हा जो है सक्सेना को, या सक्सेना क्या है एसपी, सिन्हा जो है डीएसपी, तो यहाँ पे सिन्हा सक्सेना को मामले की जांच हेतु भेजते हैं। साथ ही यह भी संकेत कर देते हैं कि स्पष्ट आत्महत्या का मामला है। सक्सेना यही सोचकर बयान लेने जाता है, किंतु बयान लेने के बाद उसका मन बदल जाता है। अब व्याख्या की बात करें तो लेखिका इस अंश के माध्यम से दिखाना चाहती है कि घनघोर से घनघोर अंधेरे में भी एक छोटा सा दीपक जल ही जाता है, जो अंधेरों के साथ अंत तक संघर्ष करता है। लाख निश्चय करने के बाद भी सक्सेना बिसु की हत्या को आत्महत्या साबित करने का मन नहीं बना पाता है। लेखिका व्यंग करती है कि किसी भी बात को मनचाहे ढंग निष्कर्ष तक पहुंचाना पुलिस वालों के बाएं हाथ का खेल है। सक्सेना भी ऐसा कर सकते थे, किंतु महेश और हीरा के बयान का एक एक शब्द सक्सेना को बेधता रहा। सक्सेना अपने व्यक्तिगत हानि लाभ की चिंता भूलकर सत्य की खोज करने का निश्चय कर लेते हैं और लेखिका ने इसी बिंदु से सक्सेना का व्यक्तित्वांतरण आरंभ किया है।
विशेष की बात करें तो इसमें जो है विशेष क्या है कि पुलिस को सत्ता की कठपुतली बताया गया है। सत्ता जब चाहे पुलिस के माध्यम से सच को झूठ और झूठ को सच साबित कर सकती है। यह भारतीय प्रशासनिक व्यवस्था पर एक गंभीर प्रश्न चिन्ह उपस्थित करता है। एक पुलिस अफसर को अपने कर्तव्य के, अपने कर्तव्य और सत्ता के दबाव के बीच जूझते दिखाया गया है, जो सामान्य यथार्थ भले ही न हो पर दुर्लभ यथार्थ अवश्य है। बस समझ लीजिए सर, हम सब लोगों के जिंदा रहने पर प्रश्न चिन्ह लगाकर वह मर गया। वाक्य के माध्यम से चुप्पी साधने वाले लोगों को जगाने का प्रयास किया गया है। इंदिरा कहता है। पात्रानुकूल व सरल सहज भाषा का सटीक प्रयोग किया गया है, जो प्रभाव की दृष्टि से बहुत ही धारदार है। आइए सातवां देख लेते हैं कि ऐसा आतंक आपने कहीं देखा नहीं होगा साहब। लोगों के घर, जमीन, गाय, बैल ही रेहन रहे हैं, ही रेहन रखे, ही रेहन नहीं रखे हुए हैं। जोरावर और सरपंच के यहाँ उनकी आवाज़ और जबान तक बंधक रखी हुई है, कोई चू तक नहीं कर सकता। संदर्भ और प्रसंग की बात करें तो प्रस्तुत पंक्तियाँ जो हैं वो मन्नू भंडारी के उपन्यास महाभोज से ली गई हैं। इस उपन्यास में भारतीय राजनीति के चरित्र का उद्घाटन करते हुए राजनीतिज्ञों द्वारा अपराधियों को संरक्षण दिए जाने तथा उनसे गठजोड़ कर अपना राजनीतिक हित साधने का भी चित्रण किया गया है। यह कथन सरोहा गांव में बिसु की हत्या के पश्चात एसपी सक्सेना को बिसु के दोस्त बिंदा के बयान के रूप में कहा गया है। इन पंक्तियों में गांव के प्रभावशाली गुंडों, सरपंच एवं जोरावर के दहशत का प्रभावकारी चित्रण हुआ है। व्याख्या की बात करें तो बिंदा कहता है कि स्थानीय शक्तिशाली एवं आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों ने शोषण एवं दमन की हद पार कर दी है। ग्रामीण पर उनका आतंक एवं भय इतना अधिक है कि कोई उनके विरुद्ध मुंह खोलने की हिम्मत नहीं करता। उन्होंने लोगों की संपत्ति के साथ साथ एक तरह से उनकी आवाज़ को भी बंधक बना लिया है। अब विशेष किसमें अगर बात करें हम यहाँ पे, देखिए इसमें विशेष क्या है। देखिए इन पंक्तियों में जो है ग्रामीण जीवन के, ग्रामीण जीवन में अमानवीय शक्तियों के वर्चस्व का प्रभावशाली चित्रण हुआ है। भाषा बहुत ही सटीक है और लेखिका के मंतव्य को वहन करने में पूरी तरह सक्षम है।
साथ ही साथ शब्दावली के प्रयोग को लेकर लेखिका का दृष्टिकोण लचीला है। वे तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज के निरर्थक विवाद में न पड़कर उन्हीं शब्दों का चयन करती हैं जो उनके भाव को मर्म के साथ व्यक्त कर सके। जिस समस्या को इन पंक्तियों में इशारा किया गया है वह आज के समय में भी मौजूद है। अब आइए आठवीं पंक्ति अपनी हम देख लेते हैं, व्याख्या खंड कि बयालीस के दिन आंखों के आगे उभर आए। क्या उमंग, क्या जोश था उन दिनों में। हड़तालें, जुलूस और नारों के बीच ही दिन गुजरते थे और रात को नींद नींद में भी भुजाएं फड़कती रहती थी और मुट्ठियां हवा में उछल जाती थी। एक बार तो वे और दिनेश सेक्रेटरी सेक्रेटरिएट सेक्रेटेरिएट पर तिरंगा लगाने का संकल्प लेकर निकले थे। दूसरी मंजिल तक पहुंच भी गए थे कि अचानक गोली चलने की आवाज़ सुनकर वे भाग आए, बिना इस बात की परवाह किए कि पीछे दिनेश अकेला रह जाएगा। पुलिस का डर था या प्राणों का मोह, जिसने सोचने ही नहीं दिया कि दोनों दोनों साथ निकले हैं और साथ कदम बढ़ाया है तो अंत तक भी साथ रहना चाहिए। ये एसपी जो है अपने मित्र दिनेश के बारे में सोच रहा है, ठीक है। इसके सामने जो है धर्म संकट पड़ जाता है। देखिए संदर्भ की बात करें, संदर्भ की बात करें तो ये व्याख्यान पंक्तियाँ राजनीतिक उपन्यासकार राजनीतिक उपन्यास महाभोज से ली गई है, जिसकी रचना उन्नीस सौ उन्यासी में मन्नू भंडारी ने की थी। यह उपन्यास न केवल राजनीतिक सत्यों की अभिव्यक्ति की दृष्टि से महत्वपूर्ण रहा है, बल्कि इसमें बुद्धिजीवियों का अंतर्द्वंद्व भी बेहद खूबसूरती के साथ उभारा गया है। प्रसंग की बात करें तो बिसु की हत्या की जांच कर रहा एसपी सक्सेना जब बिंदा का बयान लेता है, तब उसे अपने साथी दिनेश की याद आती है, जो सन बयालीस के आंदोलन में मारा गया था। सक्सेना के मन में पश्चाताप की अग्नि को लेखिका ने बड़े ही संवेदनात्मक रूप में संवेदनात्मक रूप में चित्रित किया है। व्याख्या की बात करें तो लेखिका सक्सेना के व्यक्तित्वांतरण के लिए दिनेश नामक प्रतीक का सहारा लेकर बताती है कि किस प्रकार सन बयालीस में सक्सेना अपने कर्तव्य के पथ से पीछे हट जाता है। उसने अपने साथी दिनेश को तो अकेला छोड़ दिया था, किंतु बिंदा को वह अकेला नहीं छोड़ेगा, क्योंकि बिंदा के रूप में उसे दिनेश दिखाई पड़ता है। लेखिका ने बिंदा को उत्तेजित बयान के बाद दिनेश की चर्चा करके कंट्रास्ट उत्पन्न किया है, जिससे सक्सेना का व्यक्तित्वांतरण यथार्थवाद से अधिक निकट प्रतीत होता है।
अब बात करें विशेष की, तो विशेष इसमें क्या है कि नवलेखन दौर की प्रमुख साहित्यिक प्रवृत्तियों में मध्यवर्गीय बुद्धिजीवी का अंतर्द्वंद अहम है, जो उस समय की अनेक रचनाओं में दृष्टिगोचर होती है। महाभोज में मन्नू भंडारी ने बड़े सुंदर तरीके से दर्शाया है। कंट्रास्ट के माध्यम से कथ्य को अधिक पुख्ता किया गया है। बिसु के साथ दिनेश के प्रसंग को जोड़ना एक बेहद सार्थक उक्ति प्रतीत होती है। सन बयालीस की घटना को प्रतीक रूप में प्रयोग किया गया है, जिसमें दिनेश अकेला व्यवस्था के संघर्ष करता हुआ मार दिया जाता है। वहीं शिल्प सामर्थ्य की दृष्टि से ये पंक्तियाँ अत्यंत प्रभावशाली, भाषा सरल, सहज किंतु धारदार है। अभी बात करते हैं नौवां पैराग्राफ, नौवां गद्यांश। हम्म, मुस्कुराए दा साहब, पत्नी की समझ पर थोड़ा प्रसन्न भी हुए। कोई एक महीने पहले ही बुलाकर समझाया होगा इस संपादक को, और अखबार का रंग ही बदल गया। कमी नहीं है समझदार लोगों की, बस सही ढंग से दिशा निर्देश करवाने वाला कोई नहीं। और इस वाक्य के साथ ही मन अखबार से छिटक कर एकाएक देश के साथ जुड़ गया। देश की दुरावस्था का सबसे बड़ा कारण ही है सही नेतृत्व का अभाव। छात्रों को देखो, युवकों को देखो, किसान मजदूरों को देखो, सब के सब दिशाहीन से भटक रहे हैं। कोई दिशा दिखाने वाला ही नहीं। लोगों की भटकन का जरा सा दुख दास साहब के स्वर में भी उभर आया। संदर्भ की बात करें यहाँ पे, तो संदर्भ क्या है कि प्रस्तुत पंक्तियाँ नवलेखन दौर की अग्रगण्य लेखिका मन्नू भंडारी द्वारा रचित उपन्यास महाभोज से ली गई है। राजनीतिक यांत्रिक विद्रूपताओं के साथ यह उपन्यास पत्रकारिता के बिकाऊपन को भी दर्शाता है। प्रसंग की बात करें तो मसाल के बदलते स्वर व तेवर से दास साहब के साथ साथ उनकी पत्नी जमुना भी खुश है। लेखिका ने इस संदर्भ में राजनीति के साथ पत्रकारिता के गठजोड़ की ओर संकेत किया है। और ये बात करते हैं हमारी व्याख्या खंड की। तो इन पंक्तियों में विरोधाभास के माध्यम से लेखिका ने व्यंग्य किया है। मसाल के संपादक दत्ता बाबू को दास साहब के निर्देशों को मानकर उनके पक्ष में अखबार का अंक निकालने के लिए अखबार का अंक निकालने के लिए संपादक को समझा समझदार कहा गया है। इसका श्रेय दास साहब स्वयं को देते हुए देश के किसानों, युवकों को दिशा निर्देश के अभाव में दिशाहीन होने पर चिंता जताते हैं। लेखिका बहुत ही मार्मिक ढंग से मीडिया के मीडिया को सत्ता के हाथों की कठपुतली होते हुए दिखाती है। राजनीति और पत्रकारिता का यह गठजोड़ दिनों दिन बढ़ता जा रहा है।
विशेष की बात करते हैं, आइए। राजनीति और पत्रकारिता के गठजोड़ को व्यंग्य के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है। पत्रकारिता के व्यवसायीकरण को दर्शाया गया है, जो अपने फायदे के लिए झूठ को सच और सच को झूठ साबित करने के पीछे नहीं हटती। वहीं भारतीय राजनीति के घाघ चरित्र को ये पंक्तियाँ पूर्णतः अनावृत कर देती है। शिल्प सामर्थ्य की दृष्टि से ये पंक्तियाँ अत्यंत प्रभावशाली हैं। भाषा सरल, सहज किंतु धारदार है। वहीं ये पंक्तियाँ वर्तमान में मीडिया के बिकाऊ चरित्र को देखते हुए ये पंक्तियाँ और भी प्रासंगिक हो उठी हैं। आइए बात करते हैं दसवां नंबर हमारा। देखिए, इसके बाद छोटे छोटे दलों में बंटकर लोग आपस में बातचीत करने लगे हैं। हाथों की, हाथों में कीमती गिलास थामे हुए कोई दल देश में बढ़ते भ्रष्टाचार पर चिंता कर रहा था तो कोई फैलती हुई अर्थव्यवस्था पर। किसी के सोच और रोष का विषय था देश का तेजी से गिरता हुआ नैतिक स्तर, तो किसी को दिन ब दिन बढ़ते हुए मूल्य परेशान कर रहे थे। रोगन पालिश से चमकती हुई लकदक कपड़ों में चिपटी स्त्रियाँ पुरुषों की हाँ में हाँ मिला रही थी। अब संदर्भ की बात करें तो प्रस्तुत पंक्तियाँ हिंदी की विख्यात उपन्यासकार मन्नू भंडारी द्वारा उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में रचित प्रसिद्ध राजनीतिक उपन्यास महाभोज से ली गई है। राजनीतिक पत्रकारिता व अफसरशाही के भ्रष्टाचार आदि के स्पष्ट चित्रण की दृष्टि से महाभोज हिंदी का अत्यंत महत्वपूर्ण उपन्यास है। प्रसंग की बात हम यहाँ पे करें तो विशु की हत्या को दास साहब के अनुकूल मोड़कर बिंदा को दोषी करार देकर उसे गिरफ्तार करवाकर लापरवाही व कर्तव्य निष्ठा से विमुखता का आरोप लगाकर सक्सेना को निलंबित कर स्वयं डीआईजी के रूप में प्रोन्नत को सिन्हा के अपने घर पर एक भोज का आयोजन करता है। डीआईजी, ठीक है। इस, इस पार्टी में आए बड़े बड़े अधिकारियों लोगों की बातें देश की चिंता से जुड़ी हुई होती हैं। लेखिका ने इस तथ्य को मार्मिक व्यंग्य के साथ स्वर दिया है। व्याख्या की बात करें तो लेखिका ने बड़े ही मार्मिक व्यंग्य के साथ माध्यम से लोकतंत्र की हत्या करके उसके जश्न मनाए जाने का दृश्य उकेरा है। विशु की हत्या को दास साहब जिस रंग में रंगना चाहते थे उसमें वे सफल हुए। इस साजिश में जिन लोगों ने दास साहब का साथ दिया वे आज मालामाल हैं, जैसे डीआईजी सिन्हा, दत्ता बाबू आदि। जो उनके रास्ते में रुकावट बने वे सभी बेहाल हो गए, जिनमें ईमानदार पुलिस अफसर सक्सेना भी शामिल है।
सिन्हा की प्रोन्नति, सिन्हा की प्रोन्नति की पार्टी में शराब पीते हुए देश की अर्थव्यवस्था पर, देश की अव्यवस्था पर बात करने वाले बुद्धिजीवियों के माध्यम से मन्नू भंडारी ने वर्तमान राजनीतिक अफसरशाही में व्याप्त भ्रष्टाचार, कर्तव्यहीनता, भागपन आदि प्रवृत्तियों का उद्घाटन किया है। बात करते हैं विशेष की। खोखली राजनीति व अफसरशाही का नग्न रूप प्रदर्शित हुआ है इसके माध्यम से। साथ ही साथ में भ्रष्टाचार में लिप्त और सत्ता के स्वार्थों के साथ मिलकर काम करने वाले अफसर को पदोन्नति के माध्यम से लेखिका ने भयानक सच को उजागर किया है। कीमती गिलास और भ्रष्टाचार पर चिंता के माध्यम से कंट्रास्ट उत्पन्न किया गया है, जिससे व्यंग्य की धार और तीव्र हो गई है। अब देश की उन्नति प्रगति पर चिंतन करने वाले बुद्धिजीवियों की वास्तविक स्थिति का चित्रण भी किया गया है। सूक्ष्म व्यंग्य की दृष्टि से ये पंक्तियाँ अत्यंत उत्कृष्ट हैं, जो बुद्धिजीवी वर्ग के वास्तविक चरित्र को पूरी तरह अनावृत कर देती हैं। वहीं बात करें तो शिल्प सामर्थ्य की दृष्टि से भी ये पंक्तियाँ अत्यंत प्रभावशाली है। भाषा सरल किंतु धारदार और अर्थव्यंजक है। अगला हमारा है गद्यांश ग्यारह नंबर की नहीं, ये बातें गिने चुने मूर्खों को छोड़कर अब किसी को परेशान नहीं करती। परेशान करना तो दूर, क्षण भर के लिए भी किसी को दिमाग में नहीं आती। कुछ बातें, कुछ तथ्य, कुछ स्थितियाँ प्रचलित होते होते सबके बीच इस तरह स्वीकृति पा लेती हैं कि वे फिर लोगों की सोच की सीमा में रहती ही नहीं। अब संदर्भ की बात करेंगे हम यहाँ पे। देखिए, संदर्भ के अंतर्गत क्या है? प्रस्तुत गद्यांश राजनीतिक उपन्यासकारों में श्रेष्ठ मनु भंडारी कृत महाभोज से लिया गया है, जिसकी रचना उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी। प्रसंग, डीआईजी पद पर प्रोन्नत सिन्हा के घर पर चल रही पार्टी में उनकी हैसियत से अधिक कीमती वस्तुओं पर वहां मौजूद व्यक्तियों की चुप्पी का वर्णन लेखिका ने किया है। व्याख्या, भ्रष्टाचार में व्याप्त राजनीति, पत्रकारिता, नौकरशाही इत्यादि में आय से अधिक संपत्ति का मामला कोई नया नहीं है। इसी को लेखिका ने बड़े ही सहजता से प्रदर्शित किया है। श्रीमती सिन्हा के गले में कीमती हार, हीरो का हार अथवा कीमती शराबें किसी को ध्यान उस तरफ नहीं जाती। लेखिका कहती हैं कि ये बातें किसी के दिमाग में भी नहीं आती, क्योंकि यह इतना प्रचलित हो चुका है कि किसी को असामान्य प्रतीत नहीं होता। इन स्थितियों पर ध्यान देने वाले जागरूक व्यक्तियों को मूर्ख कहकर व्यंग्य किया जाता है।
आए दिने, आए दिन नेताएँ, अफसर पर आय से अधिक संपत्ति के आरोप लगते आए हैं, किंतु अब ये बातें विस्मय की जगह सामान्य लगती हैं। अब इसमें विशेष की अगर बात करें हम यहाँ पे, देखिए तो भारतीय समाज में भ्रष्टाचार किस तरह स्वीकृति पा चुका है, ये पंक्तियाँ इस तथ्य को बखूबी उद्घाटन करती हैं। लेखिका ने जिस तरह से भारतीय समाज में भ्रष्टाचार की ग्राह्यता को चित्रण किया है, वह पीड़ा उत्पन्न करती है। आय से अधिक संपत्ति पर लोगों की चुप्पी के माध्यम से इस समाज में प्रचलित व स्वीकृत आम घटना मानकर उस पर व्यंग्य किया गया है। वहीं बात करें अगला पॉइंट की, तो सामाजिक विसंगतियों के प्रति जागरूक व्यक्तियों को मूर्ख कहकर लेखिका ने व्यंग्य किया है और प्रकारांतर से मूल्यों के पतन के प्रति चिंता व्यक्त की है। इन पंक्तियों की भाषा सहज और जानदार है, जो कथ्य को पूर्णतया संप्रेषणीय बना देती है। इन पंक्तियों की सार्थकता इस बात में निहित है कि व्यंग्य के पैनेपन के कारण ये निष्क्रिय बुद्धिजीवियों में तिलमिलाहट उत्पन्न करने में समर्थ है। अब बात करते हैं अगले गद्यांश की। लेकिन हजार हजार प्रश्नों के सलीब पर टंगा हुआ उनका मन हर पल उन्हें मथता रहता है। अपने आसपास और चारों तरफ जो कुछ हो रहा है उसे आंख मूंद कर स्वीकारते रहे, एकदम उदासीन और तटस्थ होकर रह सकता है कोई भी जीवित आदमी इस तरह नहीं रह सकते थे। तभी तो एक बहुत बड़ी क्रांति के एक छोटे से वाहक बने थे। पर कैसी हुई यह क्रांति? कहीं से कुछ भी तो नहीं बदला। और कहाँ से होगी दूसरी क्रांति, और कौन करेगा उस क्रांति को जो सब कुछ बदल दे? आज तो परिवर्तन का नाम लेने वाले की आवाज़ घोट दी जाती है और उसे काट कर फेंक दिया जाता है। एक तरफ फिके गिने चुने आदमियों के घुटे गले और रूधी आवाज़ों से क्रांति का स्वर फूट सकेगा कभी? संदर्भ की बात करें तो प्रस्तुत पंक्तियाँ उन्नीस सौ उन्यासी में विख्यात लेखिका मन्नू भंडारी कृत महाभोज उपन्यास से उद्धृत हैं या फिर ली गई हैं। प्रसंग की बात करें तो मंत्रिमंडल में मंत्रिमंडल से बर्खास्त किए गए लोचन भैया ने पार्टी से भी त्यागपत्र दे दिया। लेखिका ने लोकतंत्र के मुखौटे के बीच सच का सार्थक व्यक्तित्व की दुर्दशा का स्वर दिया है। अब बात करें व्याख्या की, तो व्याख्या क्या है कि लेखिका ने लोकतंत्र में ईमानदार व्यक्ति की व्यवस्था और दुर्बलता को दिखाया है। साथ ही यह भी दिखाया है कि सत्ता के साथ कदम से कदम मिलाकर न चलने वाले पर उसकी क्या दुर्दशा होती है।
लोचन भैया जब अपने सिद्धांत पर टिके रहते हैं तब उन्हें मंत्रिमंडल से बर्खास्त कर दिया जाता है और जिससे क्षुब्ध होकर वे स्वेच्छा से त्यागपत्र दे देते हैं। वे हताश परेशान हो जाते हैं कि आसपास फैली विसंगतियों के प्रति उदासीन और तटस्थ कैसे रहा जा सकता है। पार्टी एक क्रांति लाना चाहती थी, लेकिन धीरे धीरे वह सब कुछ भूलकर अपने स्वार्थ पूर्ति में लग गई। लेखिका मुट्ठी भर ईमानदार और जागरूक लोगों को लेकर भी अत्यंत चिंतित है, जिसकी आवाज़ बंद कर दी जाती है, जिन्हें मौत के घाट उतार दिया जाता है और ऐसी अवस्था में न तो समाज का कल्याण संभव है, न ही क्रांति आ सकती है। विशेष की अगर बात करें तो विशेष इसमें क्या रहा है, देखिए अगर इसमें हम विशेष की अगर हम बात करें तो विशेष के अंतर्गत हम यहाँ पे देखेंगे कि लोकतंत्र में ईमानदार व्यक्तित्व किस तरह हाशिए पर चले जाने का विवश कर दिए जाते हैं, ये पंक्तियाँ भारतीय राजनीति की इस यथार्थ को अनावृत कर देती है। राजनीति में चहुओर भ्रष्टाचार व्याप्त होने पर भी किसी नेता का ईमानदार होना यह दर्शाता है कि उम्मीद की लौ अभी बुझी नहीं है। क्रांति के नाम पर एक चित्र होकर अपने अपने स्वार्थों को पूरा करने वाले व्यक्तियों को असली चेहरा दिखाया गया है। सत्ता निर्मित वर्तमान सामाजिक स्थिति में परिवर्तन हेतु आवाज़ उठाने वाले व्यक्ति को हमेशा के लिए खामोश कर दिया जाता कर दिया जा, जाता गया है, जिस पर लेखिका ने चिंतित होकर कहा है कि ऐसी स्थिति में क्रांति कैसे आएगी। विभिन्न स्रोतों से शब्दों को ग्रहण करते हुए लेखिका और लेखिका ने सहज और संप्रेषणीय भाषा का प्रयोग किया है। अब हम देख लेते हैं व्याख्या खंड हेतु जो है अन्य महत्वपूर्ण गद्यांश उनके प्रसंग की बात करें हम तो पहला हमारा होगा, सच पूछा जाए तो बड़ा ना आदमी होता है ना घटना, यह तो बस मौके मौके की बात होती है। मौका ही ऐसा आ पड़ा है कि समय तो सरोहा में पत्ते हिलना भी एक घटना की अहमियत रखता है। डेढ़ महीने बाद ही तो चुनाव है, यूं उप यूं उपचुनाव विधानसभा की एक सीट पर एक सीट भर का है, फिर भी है बहुमत महत्वपूर्ण। इस सीट के लिए भूतपूर्व मुख्यमंत्री सुकुल बाबू खुद खड़े हो रहे हैं। सुकुल बाबू क्या खड़े हो रहे हैं, समझ लीजिए कि उनके चुनाव में हारी हुई पूरी की पूरी पार्टी खड़ी हो रही है। हम ठोक कर ललकारती हुई सत्तारूढ़ पार्टी पूरे अस्तित्व को चुनौती देती हुई। वैसे पिछले चुनाव में हारने के बाद सुकुल बाबू ने बाकायदा ऐलान कर दिया था कि वे अब सक्रिय राजनीति में संन्यास ले लेंगे।
और जीवन के बचे दिन जनता की सेवा में ही बिताएँगे। पर पहला अवसर आते हुए फिर लपक गए। क्या करते? पद से उतरते के, उतरने के बाद तुरंत बाद उन्होंने यह महसूस किया कि जनता की सच्ची सेवा उच्च पद पर बैठकर ही की जा सकती है और जनता की सेवा का संकल्प उन्होंने अपनी इस कच्ची उम्र में लिया था, जिस उम्र में संकल्प विकल्प अनचाहे आदमी के जीवन का अभिन्न अंग बन जाते हैं। प्रसंग की बात करें, कुछ समय पूर्व हरिजनों को जीवित जला दिया गया था, किंतु उस पर कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। उपचुनाव नज़दीक होने की वजह से विशेषर की हत्या को अहमियत दी जा रही है, जिससे राजनेता, पत्रकार एवं प्रशासन तंत्र सक्रिय हो जाता है। इसमें घटना या व्यक्ति की अपेक्षा अवसर को अधिक महत्वपूर्ण माना गया है। अब दूसरा है हमारा गद्यांश। पर लोचन बाबू हैं कि मंत्रिमंडल की मृत्यु की घोषणा से पुलकित हो रहे हैं। न राव चौधरी की कीमत से चमत्कृत एक ही प्रश्न है जो उन्हें तरह तरह से मथ रहा है, ये सब किस लिए, ये सब किस लिए, किस लिए कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं? क्या इसी परिवर्तन के लिए सुकुल बाबू की पार्टी और विधानसभा छोड़ी थी उन्होंने? इस क्रांति, इसी क्रांति का सपना देखा था और क्या इसी टुच्चेपन की सौदेबाजी के लिए मंत्रिमंडल गिराने की बात सोच रहे थे वे? नाम, चेहरे, लेबुल भले ही अलग अलग हों, पर अलगाव कहाँ? सुकुल बाबू, दा साहब, राव, चौधरी सभी तो एक ही है। अब इसमें क्या कहा गया है? प्रसंग की अगर बात करें हम तो दास साहब के मंत्रिमंडल में शिक्षा मंत्री लोचन भैया के मन में बिसु की हत्या को लेकर जो गहरे तनाव है उसका यहाँ जीवंत चित्रण जो है प्रस्तुत किया गया है। लोचन जो है वो आदर्शवादी राजनीतिज्ञ है। राजनीति में व्याप्त भ्रष्टाचार उन्हें परेशान करता है। सुकुल बाबू की पार्टी जिन कारणों से छोड़ी थी वे कारण उन्हें दास साहब की पार्टी में उससे भी मुखर रूप में दिखते हैं, जो लोचन भैया के क्षोभ व दुख के कारण है। हाँ गांव, अब तीसरा हमारा वाक्यांश है कि हाँ गांव में एक दल ऐसे लोगों का भी आया है जो सरेआम इस योजना के चिंदियाँ बिखेर कर लोगों को आगाह कर रहा है और बिसु की मौत को भरसक जिंदा रखने की कोशिश कर रहा है। बिसु मर गया, कोई बात नहीं, पर बिसु की मौत पर पर बिसु की मौत का प्रसंग मर गया और इस समय तो वे कैसे जिंदा रहेंगे। अजीब रस्साकसी हुई गांव में। प्रसंग की अगर बात करें तो विशेषर की मृत्यु के पश्चात दास साहब के सरोहा दौरे की चर्चा है। इस दौरे को सफल बनाने के लिए घरेलू उद्योग योजना के उद्घाटन की तैयारी।
तैयारी की, तैयारी है, जिसे दास साहब द्वारा उद्घाटित होना है। बिसु की मौत की चर्चा को घरेलू उद्योग योजना निगल लेता है। इसी रस्साकसी का यह संदर्भ है यहाँ पे। हमारा चौथा वाक्यांश है, एक क्षण ठहरकर बात पूरी की महेश ने। बस इसी का, इसी को लेकर वह तिलमिलाता रहता था। उसका कहना था, यह थोड़े से आदमियों के मरने भर की बात नहीं है। महेश बाबू, समझ लीजिएगा कि पूरी की पूरी बस्ती का हौसला ही मर गया। आठ महीनों तक रात दिन समझा समझा कर इस लायक बनाया था कि छाती ठोक कर अपना हक मांग सके। अब बहुत दिनों तक ये लोग अपने हक के लिए लड़के और हौसला नहीं जुटा पाएंगे। अब यह प्रसंग जो है वो बिसु की मौत के बाद थाने में बयान लेने के लिए आईएसपी सक्सेना के साथ महेश की बातचीत का है, जिसमें वह बिसु के तनाव को बताता है। इसी का यहाँ पे चित्रण किया गया है। पांचवा हम यहाँ पे देख लेते हैं। सक्सेना कुछ लिखने लगा और थानेदार मन ही मन भुनभुनाने लगा। बयान के नाम पर बूढ़े से पुरान बचवा रहा बचवा रहा है पिछले चार घंटे से, और उसने एक वाक्य बोल दिया तो इशारे से ऐसी लगी लंगी लगाई कि आधी बात मुंह में ही घुट कर रह गई। अपने ही हलके में अपने ही हलके में गीदड़ बनाकर रख दिया गया इस ससुरे एसपी ने। ऐसे पुचकार ऐसे पुचकार पुचकार कर बयान लोगों से लोगे तो कहीं अन कहीं सब कहेंगे ये लोग। गांव वाले से पाला नहीं पड़ा लगता है इसका कभी। जानते नहीं है कि जरा सी सह मिलते ही सीधे खोपड़ी पर सवार होते हैं ये लोग। जूते की नोक पर ही ठीक रहते हैं। अभी तो बिंदा जाने और क्या क्या गुल खिलाएगा। प्रसंग की बात करें इसमें तो देखिए, यह प्रसंग विशेषर की हत्या के उपरांत सरोहा गांव में जांच हेतु आईएसपी सक्सेना के समक्ष बयान देने आए हीरा की उपस्थिति के बाद थानेदार का है, जो अपने मन में वो सोचता है। और ये छठवां हम देख लेते हैं। छठवां हमारा क्या है कि जो जिंदगी को इतना प्यार करता हो, अपनी ही नहीं हर किसी की ज़िंदगी को, तो आत्महत्या करेगा? नहीं नहीं साहब, नहीं नहीं, उसे मारा गया है। पर किसने मारा, क्यों मारा? बिंदा की आंखों में फिर से कुछ दहकने लगा और कनपटी की नसें फड़कने लगी, क्योंकि वह जिंदा था। जिंदा रहने का मतलब समझते हैं ना आप? लोग भूल गए हैं कि जिंदा रहने का मतलब, इसीलिए पूछ रहा हूँ। एक क्षण रुका बिंदा। एक क्षण रुका बिंदा। सक्सेना एकटक उसका चेहरा देखते रहा और उसके आवेश को देखते रहे और बिंदा उसी रौ में कहता रहा और बिंदा जो है वो उसी रौ में कहता रहा।
और जो जिंदा है वे अब जी नहीं सकते, अपने इस देश में मार दिए जाते हैं कुत्ते की मौत, जैसे बीसी को मार दिया गया। सोच सोचकर ही दिमाग के नसें फटने लगती हैं। और सचमुच ही बिंदा ने दोनों हाथों से कसकर अपना माथा पकड़ लिया। प्रसंग में यह विशेषर की हत्या के पश्चात सरोहा गांव में जांच हेतु आए एसपी सक्सेना के समक्ष बयान देने गया बिंदा का कथन है। ठीक है, और ये देख लेते हैं सातवां नंबर। पैंतालीस मिनट की वह ड्राइव अजीब सी बेचैनी में ही काटी उन्होंने, पर बेचैनी किस बात को लेकर है वह खुद ही नहीं समझ पाए। बिंदा की इस भावुकता भरी बातों से बेचैन होने वाली उम्र और मानसिकता वे बरसों पीछे छोड़ आए हैं। पुलिस वालों के लिए वैसे भी इस तरह की बातें मात्र लफाजी के और कोई अहमियत नहीं रखती। बहुत बार बहुतों से सुने हैं इस तरह के नरगर प्रलाप उन्होंने, बातों में नहीं पर उसके चेहरे में ज़रूर कुछ ऐसा है जो सक्सेना को बेचैन बनाए हुए है। बिंदा का चेहरा फिर उनकी आंखों में उभर आया और एकाएक ही बरसों पुराना दिनेश उनके सामने आ खड़ा हुआ। सचमुच दिनेश में कितना, दिनेश से कितना मिलता है इसका चेहरा, और इतनी देर से बिंदा नहीं, बिंदा की बातें नहीं, वरन अतीत की असंख्य परतों को नीचे दबा हुआ दिनेश ही उन्हें परेशान कर रहा था शायद। प्रसंग की बात करें तो सरोहा गांव में बिसु की हत्या के पश्चात सक्सेना द्वारा बिंदा के बयान लिए जाने के बाद उसे अपने अतीत के साथी दिनेश की स्मृति ताज़ा होती है। यह प्रसंग उसी मनस्थिति को अभिव्यक्ति देता है। आठवां देखते हैं कि अपने सस्पेंस का आर्डर पढ़ने के बाद भी जैसे कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई सक्सेना के मन में, न दुख हुआ न ही पश्चाताप की। सामने बच्चों को खाना परोसती हुई पत्नी पर नजर पड़ी, क्या कहेंगे उससे और कैसे लेगी वह इस खबर को। क्षण भर के लिए जाने कैसी करुणा उमड़ आई पत्नी के लिए मन में, पर थोड़ी देर में ही रुकमा का चेहरा उभर आया। तीन दिन तक वह बिंदा को लिए लिए हरिजन टोला और टिटहरी गांव में घूमते रहे थे तो रुकमा ने हाथ जोड़कर कहा था, इन्हें अपने साथ मत रखो साहब जी, इन्हें जरूर कोई कुछ कुछ न कुछ करा कर करा देगा, फिर क्या होगा इस बच्चे का, क्या होगा। और इस और इस पर बिंदा की दहाड़ती हुई घुड़की चुप कर, तू सोचती है तेरे पीछे मैं जनखा होकर बैठ जाऊं।
ये बिंदा कर अपनी पत्नी से। अब प्रसंग की बात करते हैं। सत्ता की ताकत सत्य और न्याय को हाशिए पर ढकेल देती है। सक्सेना को जब सस्पेंशन का ऑर्डर आता है या मिलता है, तब उनकी मन स्थिति किन विचारों और की ओर मुड़ती है, लेखिका ने इसी तथ्य की ओर अभिव्यक्ति की है। अगला हमारा है नौवां नंबर कि रेल के सेकंड क्लास के डिब्बे में सक्सेना के बगल में बैठी हुई रुकमा घुटनों से सिर सिर दिए सिसक रही है और सक्सेना ने, सक्सेना के अपने मन में जैसे धीरे धीरे कोई कराह रहा हो। गोदी में रखे ब्रीफकेस में आगजनी के बिसु की मौत के प्रमाणों से भरी फाइलें रखी हैं। इतना समझाने के बाद भी मुसाफिरों के भरे डिब्बे में रुकमा का इस तरह रोना उन्हें अच्छा नहीं लग रहा था। थोड़ी सख्त आवाज़ में कहा, चुप करो रुकमा। चौंक कर रुकमा ने इस झटके से सिर उठाया और बड़ी अबूझ सी नज़रों से सक्सेना को देखती रही। इतना परिचित स्वर, मगर वह वहाँ कहाँ? वह तो जेल में है। ये बिंदा की बात हो रही है, बिंदा की याद आ गई, ठीक है। रुकमा जो है बिंदा की पत्नी है। अब ये प्रसंग की बात कर लेते हैं। तो एसपी सक्सेना के साथ रुकमा बिसु की हत्या के प्रमाणों से भरी फाइलों को जो है दिल्ली ले जा रही है। और इस तरीके से हमारा महाभोज जो है वो समाप्त होता है और महाभोज के साथ साथ में हम यहाँ पे अगली क्लास में या फिर इसी क्लास में हम स्टार्टिंग कर देंगे दिव्या की, ठीक है। दिव्या अगर आपने उपन्यास नहीं पढ़ा है तो हम दिव्या को जो है उपन्यास आपको हम पढ़ेंगे साथ ही में, ठीक है। अगर आपकी, आप अगर कहेंगे तो हम डेफिनेटली इसको पढ़ेंगे, साथ में पढ़ेंगे और डिस्कशन भी करेंगे, ठीक है। अगर आपका कमेंट बॉक्स में सुझाव आता है तो। आइए देख लेते हैं दिव्या को हम। देखिए दिव्या क्या, ये नया उपन्यास है, यशपाल जी जो है इसके रचनाकार हैं, ठीक है। दिव्या की संवेदना या मानववाद की बात करें तो यशपाल मानववादी रचनाकार हैं। मानववाद आधुनिक काल में विकसित हुई वह विचारधारा है जो ईश्वर और परलोक से संबंधित सभी विश्वासों को खारिज करते हुए मानव तथा मानव जगत को केंद्र में रखती है। मानववाद के कई रूप हैं। कुछ मानववादी जैसे एम एन राय और सार्थ व्यक्ति को अत्यधिक महत्व देते हैं, जबकि कुछ मानववादी जैसे मार्क्स, नेहरू इत्यादि सामाजिक हित को केंद्र में रखते हैं। क्या बताया गया है? यशपाल जो है वो क्या है? वो मानववादी रचनाकार है। पहली बात, मानववाद आधुनिक काल में विकसित हुई वो विचारधारा जो ईश्वर और परलोक से संबंधित सभी विश्वासों को खारिज करते हुए मानव और मानव जगत को केंद्र में रखता है। ठीक है, मानववाद क्या होता है कि मानव और मगन मानव जगत को केंद्र में रखता है। ये बाहरी पारलौकिक शक्तियों को जो है खारिज करता है सिरे से।
मानववाद के कई रूप हैं। कुछ मानववादी जैसे एमन राय और सार्थ व्यक्ति को अत्यधिक महत्व देते हैं। जो मानववादी अगर देखा जाए तो एमन राय और सार्थ हैं जो मानव को अत्यधिक महत्व देते हैं, जबकि कुछ मानववादी जो है वो जैसे मार्क्स की बात करें, नेहरू की बात करें, ये सामाजिक हित को ज़्यादा महत्व देते हैं, ठीक है। अब व्यक्ति को स्वायत्त नहीं मानते। यशपाल चूंकि मार्क्सवादी विचारक हैं, इसलिए इन्होंने मानववाद के उस प्रारूप पर बल दिया है जिसे सामाजिक वंचन, शोषण, दमन आदि के विरुद्ध प्रतिरोध दर्ज किया जाता है, ठीक है। भाई देख लेते हैं मानव की महिमा का चित्रण किस प्रकार से किया यशपाल ने अपनी का उपन्यास के माध्यम से। देखिए देखिए मानववादी दृष्टिकोण के आधार पर यशपाल ने दिव्या में कई संकेत प्रस्तुत किए हैं। वे प्राकथन में ही मनुष्य की महिमा का दीर्घ चित्रण करते हैं। उन्होंने स्पष्ट किया है कि समाज की हर समस्या स्वयं मनुष्य द्वारा निर्मित है और यदि मनुष्य और यदि मनुष्य विद्रोह करने की ताकत रखता हो तो वह बड़े से बड़े ढांचे को तोड़ सकता है। प्राकथन में कुछ वाक्य इस प्रकार हैं, आइए देखते हैं। जैसे उन्होंने कहा कि मनुष्य भोक्ता नहीं करता है, संपूर्ण माया मनुष्य की क्रीड़ा है। ये इन्होंने अपने उपन्यास में प्रयोग किया है। दूसरा क्या है कि मनुष्य केवल परिस्थितियों को सुलझाता नहीं, वह परिस्थितियों का निर्माण भी करता है। वह प्राकृतिक और भौतिक परिस्थितियों में परिवर्तन करता है, सामाजिक स्थितियों का वह सृष्टा है। यानी मनुष्य केवल जो है परिस्थितियों को सुलझाता ही नहीं है, बल्कि वो परिस्थितियों का निर्माण करता भी है, ठीक है। और मनुष्य से बड़ा है केवल उसका अपना विश्वास और स्वयं उसका अपना ही रचा हुआ विधान। अपने विश्वास और विधान के सम्मुख ही मनुष्य जो है व्यवस्था अनुभव करता है और स्वयं ही वह उसे बदल भी देता है। अलौकिक आस्थाओं के पर चोट भी किया है यशपाल जी ने अपने रचनाओं के माध्यम से। अगर बात करें तो मानववादी विश्वास के अंतर्गत यशपाल ने अपनी काफी ऊर्जा उन अलौकिक विश्वासों को खंडित करने में लगाई है जो मानववादी को खटकते हैं। मानववादी जगत की व्याख्या भौतिकवादी नजरिए से करते हैं, जिसके अनुसार चेतना की उत्पत्ति जड़ पदार्थ से होती है, न कि चेतना के जड़ पदार्थ की। इनका स्वाभाविक परिणाम यह होता है, इसका स्वाभाविक परिणाम यह होता है कि ईश्वर व आत्मा जैसी चेतन संताएं सत्ताएं खंडित हो जाती हैं और जगत ही अंतिम सत्ता बन जाता है। भारत के नौ दर्शनों में से चार्वाक और लोकायत मात्र एक ऐसा दर्शन है जो भौतिकवाद को अपनाता है और सभी पारलौकिक को, ठीक है। तो आपको याद रखना है नौ दर्शन है भारत में, ठीक, जिसमें से केवल चार्वाक अथवा लोकायत दर्शन ही एकमात्र ऐसा दर्शन है जो भौतिकवाद को अपनाता है, बाकी सभी क्या है, पारलौकिकवाद को जो है महत्व देते हैं। इस बात को आपको याद रखना है। चार्वाक।
जब तक जियो घी पियो, ठीक है, उधार लेके घी पियो। विश्वासों को खंडित करता है। इसी दर्शन को प्रतिनिधि मारिश के माध्यम से यशपाल ने अलौकिक विश्वासों का खंडन किया है। उसके कुछ प्रमुख कथन इस प्रकार हैं। जिस स्थूल प्रत्यक्ष जगत और शरीर का अनुभव संपूर्ण जन करता है उसे ब्रह्म मानना, और जिस ब्रह्म और जीवात्मा की कल्पना केवल ब्रह्मवादी ही करता है उसे सत्य मानना क्या युक्तियुक्त और तर्कसंगत है? देवी, यह जीवन ही सत्य है, यह संसार ही सत्य है, जो पाना है इस जीवन में पाओ। परलोकवाद का खंडन किया है बेसिकली, और इहलोकवाद की स्थापना इन्होंने की है इस वाक्य के माध्यम से। भाग्य का अर्थ है कि मनुष्य की व्यवस्था और कर्मफल का अर्थ है। भाग्य का अर्थ है मनुष्य की व्यवस्था और कर्मफल का अर्थ है कष्ट और व्यवस्था के कारण का अज्ञान। भद्रे, इस अतिरिक्त भाग्य और कर्मफल पर कुछ नहीं। भाग्यवाद का खंडन किया है, नहीं जो कहते हैं ना कर्म करते जाओ फल की चेष्टा मत करो, तो इन्होंने भाग्यवाद का जो है खंडन किया है। मारिस के अतिरिक्त यशपाल ने धर्मस्थ देव शर्मा के परिवार के एक सदस्य प्रबुद्ध शर्मा के माध्यम से भी अलौकिक विश्वासों पर तार्किक प्रश्न खड़े किए हैं। वे विष्णु शर्मा के साथ अपने विवाद में कहते हैं कि देवता का विधान केवल विश्वास और अनुमान की वस्तु है। जैसे देवता के अस्तित्व का प्रमाण केवल विश्वास है, विश्वास और अनुमान है, और अनुमान अनुभव के आधार पर ही हो सकता है। यदि अनुमान अनुभव द्वारा प्रमाणित नहीं हो तो संदिग्ध है। अब वर्ण व्यवस्था की बात करें तो यशपाल जो है वो मार्क्सवादी रचनाकार होने के नाते हर उस विषमता का विरोध करते हैं जो समाज में शोषण और वचन पैदा करती है। यह उपन्यास जिस कालखंड में संदर्भ में लिखा गया है वह भारतीय, वहाँ भारतीय समाज की सबसे बड़ी विषमता मूलक समस्या वर्ण व्यवस्था थी। वर्ण व्यवस्था व्यक्ति के संपूर्ण जीवन को उसके जन्म से जन्म के संयोग पर निर्भर बना देती है। अयोग्य व्यक्ति यदि उच्च वर्ण का हो तो, तो भी अवैध रूप से प्रतिष्ठा पाता है, जबकि कोई योग्य व्यक्ति निम्न वर्ग होने से मात्र अपनी सारी संभावनाएं खो बैठता है। पृथुसेन के माध्यम से यशपाल ने वर्ण यशपाल ने वर्ण व्यवस्था से उत्पन्न होने वाली पीड़ा दिखाई है। वह सबसे योग्य और कुशल सैनिक है, किंतु उसे न तो दिव्या की सेविका को उठाने का अधिकार है, ठीक है, और न ही वर्ण अंतराल के कारण दिव्या के प्रेम करने का अधिकार। वह सोचता है कि जन्म का अपराध, यदि वह अपराध है तो उसका मार्जन किस प्रकार संभव है। शस्त्र की शक्ति, धन की शक्ति, विद्या की शक्ति, कोई भी शक्ति जन्म को जो है परिवर्तित नहीं कर सकती। इस पीड़ा का चरम स्तर वहां दिखता है जहां पृथुसेन जीवन से पलायन करने की मन स्थिति में आ जाता है। इन पंक्तियों में उसका अलगाव स्पष्ट दिखता है। दिव्या, ठीक है।
दिव्या को जो है, दिव्या को लेकर वह किसी अज्ञात दिशा और देश में जाकर अपने लिए नया स्थान, नया समाज, नया संसार बसा ले। ऐसे देश में जहाँ वह अपने जन्म के लिए दंडित न हो, जहाँ वह अज्ञात कर्मों के फल से विवश न हो, जहाँ उसे कर्म करने का स्वतंत्र अवसर हो, जहाँ उसका पुरुषार्थ व प्रतिभा अकुलीन पिता के संतान होने के कारण व्यर्थ में न चली जाए। देखिए, ये उपन्यास तभी आपको समझ में आएगा या फिर ये गद्यांश तभी आपको समझ में आएंगे जब आपने उपन्यास जो है एक बार, कम से कम एक बार पढ़ा होगा, ठीक है। तो बेसिकली मैं संक्षेप में बताऊं तो आप विकास दिव्यकीर्ति सर का एक पंद्रह मिनट का वीडियो है, उसको भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसमें समझा दिया है पूरा उपन्यास उन्होंने। I think एक घंटे का होगा, एक घंटे में पूरा उपन्यास उन्होंने समझा दिया है। और अप्रॉक्सीमेटली पाँच, चार से पाँच, पाँच से छः घंटे आपको लगेंगे उपन्यास को पढ़ते हुए, ठीक है। एक दिन में हो सकता है ना भी हो सके तो चार पाँच से चार से पाँच दिन लग जाएंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पे कहेंगे तो मैं डेफिनेटली इसी ऐसे ही जो है आपको उपन्यास भी पढ़वा दूंगा, ठीक है। तो उपन्यास पढ़ने के बाद चीज़ें हमारे दिमाग में फिक्स रहती है कि हाँ दिव्या कौन है, मारिश अभी आएगा तो उसमें वो कौन है, ठीक है, फिर हुसैन कौन होगा, आ, इसके बाद ये सभी कर जो है दिव्या भी आगे चलकर जो है अन्य नाम से जानी जाएगी, तो उसमें सारे बहुत सारे कन्फ्यूजन होते हैं, ठीक है। तो जब उपन्यास आपने पढ़ रखा है, मैं कोशिश करूंगा कि उपन्यास को जो है मैं अगले वीडियो के माध्यम से या फिर किसी अन्य वीडियो के माध्यम से पढ़ा दूं। बाकी जो है चीज़ें समझते हुए I think आप चलते होंगे। इसमें जो है दास व्यवस्था पर चोट भी की गई है। अगर दास व्यवस्था पर चोट की बात यहाँ पर किया जाए तो देखिए, भारतीय इतिहास के विद्वानों में मतभेद है कि प्राचीन भारत में दास व्यवस्था थी या नहीं। यशपाल की मान्यता है कि यूरोप के देशों की तरह भारत में कुछ, देखिए हम यहाँ पे इसको हम अगले वीडियो में हो सकता है माध्यम से हम यहाँ पे पढ़ाएं। तो दास व्यवस्था पर चोट हम इसको अगले वीडियो के माध्यम से पढ़ाएंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much, keep loving, keep supporting, keep stay with us. Thank you so much.